Baba Aamte. महापुरुष भी इसी धरती पर जन्म लेते हैं जो अपने कार्यों द्वारा सदैव के लिए अमर हो जाते हैं। ऐसे ही एक महापुरुष ने इस पृथ्वी पर जन्म लिया जिनका नाम था बाबा आमटे। इन्होंने अपना संपूर्ण जीवन गरीबों, असहायों, दीन दुखियों की सेवा में समर्पित कर दिया। बाबा आमटे का पूरा नाम मुरलीधर देवीदास आमटे था। इनकी मां इन्हें प्यार से बाबा कहकर बुलाती थीं। इसी कारण लोग भी इन्हें बाबा कहकर पुकारने लगे। इस प्रकार ये बाबा आमटे के नाम से प्रसिद्ध हो गए। मुरलीधर का जन्म महाराष्ट्र के एक संपन्न जमींदार परिवार में सन 26 दिसंबर 1914 ईस्वी को हुआ। इनके पिता का नाम देवीदास हरबाजी आमटे था, जो एक सरकारी अधिकारी थे। इनकी माता का स्वभाव बहुत ही सरल था। उनमें उदारता, विनयशीलता, अनुशासन, सच्चाई, सेवा भाव आदि गुणों का भंडार था। वे ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं थीं, लेकिन बहुत बुद्धिमती थीं। मुरलीधर की प्रारंभिक शिक्षा माता के गोद से ही आरंभ हो गई थी। बचपन में मुरलीधर कोई भी कार्य सीखने में थोड़ा समय लगाते थे, लेकिन इससे उनकी मां कभी परेशान नहीं हुई। वे हमेशा मुरलीधर को यही शिक्षा देती थीं कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। हार न मानना ही जिंदगी का दूसरा नाम है। वे कहती थीं, जो सुख किसी को कुछ देने में है वो लेने में नहीं है। बाबा आमटे ने मां की सीख का जीवन भर पालन किया। बचपन में जब वे अपने पिता की जमींदारी में काम करते हुए मजदूरों को देखते तो उनका हृदय द्रवित हो जाता। वे अपने भोजन को गरीबों में बांट दिया करते थे। उनके मन में ऊंच नीच, छोटे बड़े का कोई भेदभाव नहीं था। मौका मिलते ही मजदूरों के बच्चों के साथ घूमने निकल जाते थे। प्रकृति प्रेम तो उन्हें अपनी मां से विरासत में प्राप्त हुआ था। पेड़ पौधे, जंगलों, नदियों, तालाबों, पशु पक्षियों से उन्हें बहुत प्यार था। मुरलीधर ने वकालत की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद वकालत का कार्य करना आरंभ किया, लेकिन उसमें उनका मन नहीं रमा। उनका मन तो दीन दुखियों और गरीबों के बीच ही भटक रहा था।
अब उन्होंने यह संकल्प लिया कि वे लोक सेवा का ही कार्य करेंगे। मुरलीधर गांधी जी से बहुत प्रभावित हुए। उस समय गांधी जी द्वारा चलाया गया स्वतंत्रता आंदोलन जोरों पर चल रहा था। वे गांधी जी से मिले और उनके साथ देश सेवा के कार्य में जुट गए। गांधी जी ने उन्हें अभय साधक की संज्ञा प्रदान की। मुरलीधर कुष्ठ रोग से पीड़ित लोगों से मिले, जिन्हें लोगों ने अपने घरों से निकाल दिया था। उनका समाज में कोई स्थान न था। मुरलीधर ने उन्हें आश्रय प्रदान किया, उनके अंदर आत्मसम्मान जगाया और उन्हें कमाकर खाने के लिए प्रेरित किया। यहीं से शुरू हुआ उनके आनंद वन का सपना। अनेक रोगी मुरलीधर के पास आने लगे। वे उन रोगियों की सेवा तन मन धन से करते थे। उन्होंने उनके रहने के लिए झोपड़ी बनाई। उनके इस कार्य में उनकी पत्नी का पूरा सहयोग था। उन्होंने परिश्रम करके खेती का कार्य भी शुरू करवाया। वहीं के रोगी जो ठीक हो चुके थे वे सब कार्य करते थे। धीरे धीरे मां के बाबा सबके बाबा बन गए। उनके आत्मविश्वास, परिश्रम और लगन का परिणाम यह हुआ कि आज आनंदवन में रोगियों के लिए घर, अस्पताल, विद्यालय सभी कुछ है। बाबा का यश बढ़ने लगा। भारत सरकार ने उन्हें पद्मश्री की उपाधि प्रदान की। 1978 ईस्वी में उन्हें जमनालाल बजाज पुरस्कार तथा 1985 में मैग्सेसे पुरस्कार भी प्रदान किया गया। यद्यपि आज बाबा हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उनका यश रूपी शरीर आज भी जी।